नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Akhilesh Yadav और Samajwadi Party, ये कहा जाता है कि ये काफी ज्यादा गुंडों को, अपराधियों को संरक्षण देने का काम करती है, लेकिन जब पार्टी इस मुद्दे पर बात किया जाता है तो हमेशा कहती है कि नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, हम गुंडों को या अपराधियों को समर्थन या संरक्षण नहीं देते। लेकिन एक बार फिर से सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने अब्बासी मुर्तजा, यानी जो व्यक्ति जिसने अभी हाल ही फिलहाल में Gorakhpur मंदिर हमले का जो मुख्य आरोपी है, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, उसे लेकर बयानबाजी की है और इस दौरान उन्होंने उसे बेकसूर बताया। उन्होंने कहा कि उसका साइकोलॉजिकल कुछ प्रॉब्लम है, जबकि ये जानते हुए कि डॉक्टर की तरफ से इस मुद्दे पर बड़ा खुलासा हुआ, खुलासा करते हुए ये कहा गया कि उसे किसी भी तरीके की कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम नहीं है, वो मानसिक तरीके से पूरी तरीके से स्वस्थ है। इसके बावजूद Akhilesh Yadav का ये बयान कहीं ना कहीं उन्हें अब सवालों के कटघरे में खड़ा करता नजर आ रहा है। आखिर मुर्तजा को लेकर अगर सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने क्या कुछ बयान दिया है और साथ ही साथ इस बयान के बाद से क्या सवाल खड़े हो रहे हैं और ये मुद्दा मुर्तजा का जो है किस चीज से जुड़ा हुआ है, इस सभी के बारे में आइए हम जरा विस्तार से समझ लेते हैं। बता दें कि गोरखपुर मंदिर में परिसर में घुसने की कोशिश, धारदार हथियार लेकर एक व्यक्ति ने घुसने की कोशिश की थी और अब उसी मुद्दे पर जो है गोरखपुर मामले पर Akhilesh Yadav ने कहा है कि जो जानकारी आ रही है, उसके पिता ने जो कहा है साइकेट्रिक प्रॉब्लम है उसे, मुझे लगता है कि वो पहलू देखना पड़ेगा और BJP तो वो पार्टी है जो कि बात को ना जाने कितना खींच देती है। साथ ही उन्होंने मुर्तजा मामले में प्रदेश सरकार से जांच की भी मांग की है। तो साफ तौर पर Akhilesh Yadav एक बार फिर से एक आतंकवादी जिसका जो है आईएसआईएस के साथ भी जो है कनेक्शन निकलकर सामने आ रहा है, जिसकी मानसिक स्थिति सही बताई जा रही है, जिसे लेकर डॉक्टर ने खुलासा किया तो डॉक्टर के खिलाफ फतवा जारी कर दिया गया, उसके समर्थन में आ रहे हैं। बता दें कि इस पर लोगों की प्रतिक्रिया देखने के लिए मिल रही है। लोग इस पर Akhilesh Yadav पर कई सारे जो है सवाल खड़े कर रहे हैं। Twitter हैंडल पर तो कई सारे, आपको बता दें कि कीर्ति तिवारी ने भी जो है एक Twitter यूजर है, उन्होंने लिखा है कि कितनी बेशर्मी की बात है कि जैसे ही समुदाय विशेष का कोई पकड़ा जाता है, भले वो आतंकी कार्यों में लिप्त क्यों ना हो, उसे बचाने के लिए सेक्युलर गिरोह तुरंत आ जाते हैं। अरे मियाँ, आतंकवादियों से इतनी हमदर्दी आपको क्यों है? जांच एजेंसियों को देखने दीजिए, अगर बेगुनाह होगा तो फिर छूट जाएगा। और ये बात काफी ज्यादा शर्मनाक है। तो साफ तौर पर जो है ये बयानबाजी की गई, साफ तौर पर जो है इस तरीके से Akhilesh Yadav पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं और ये सारी बातें कही जा रही है। वहीं आपको बता दें कि कई लोगों ने तो Akhilesh Yadav के इस बयान को गटर Politics तक कह दिया है। कुछ कह रहे हैं कि हमें पता ही था कि Akhilesh Yadav आएंगे और वो भी एक गुनहगार के बचाव में। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये जो मुद्दा है ये काफ़ी ज़्यादा अब गरमाया हुआ है। आखिर ये अब्बास मुर्तजा कौन है जिस पर बयानबाजी की रही है, जिस पर सारी चीज़ें कही जा रही है। बता दें कि Uttar Pradesh के गोरखपुर स्थित गोरखनाथ मंदिर में तीन अप्रैल को मुर्तजा अब्बासी नाम के एक व्यक्ति ने अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए अंदर घुसने की कोशिश की। इस दौरान उसके हाथ में धारदार हथियार था। इस दौरान उसने रोके जाने पर जो है वहां पर जो पीएससी के दो जवानों को घायल कर दिया। मुर्तजा ने पुलिसकर्मियों के हथियार छीनने का भी प्रयास किया और पुलिस ने हमलावर को गिरफ्तार कर लिया। घायल जवानों को अस्पताल में भर्ती कराया गया और आरोपित से पूछताछ जो है की गई। मिली जानकारी के मुताबिक ये समझ में आया कि मुक्त जो मुर्तजा अब्बासी है उसका घर गोरखपुर सिविल लाइन के सिटी मॉल के सामने वाली गली में अब्बासी नर्सिंग होम के पास है। उसके अब्बा का नाम मनीर मुर्तजा है। उसने केमिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है, वो भी बॉम्बे से। अब्बासी द्वारा किए गए हमले का शिकार जवान पीएससी की बीसवीं बटालियन आजमगढ़ का है। घायल जवानों के नाम गोपाल गौड़ और अनिल कुमार पासवान है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुर्तजा अब्बासी लगभग 10 मिनट तक सुरक्षा बलों से लड़ा है और इस दौरान उसने पुलिस की लोकल जो है इंटेलिजेंस यूनिट के जवान अनिल गुप्ता पर भी हमला किया था। साथ ही उसने खुद को पकड़ने जाने पकड़े पकड़ने वाले जवान अनुराग को भी चोट पहुंचाने का प्रयास किया था। घटना में चश्मदीद रमेश सिंह ने बताया था कि होमगार्ड के वो जवान हैं। उन्होंने बताया कि घटनास्थल पर ही ट्रैफिक ड्यूटी संभाल रहे थे। उन्होंने बताया कि हमलावर बांका यानी धारदार हथियार गमछे में छिपा कर लाया था। उसने मुर्तजा यानी अचानक से ड्यूटी पर बैठे दोनों जवानों पर हमला किया और इन दोनों जवान घायल हो गए। इसके बाद उसने मुझ पर भी उन्होंने बताया कि हमला करने का प्रयास किया। वो हथियार लहराते हुए अंदर जाने की कोशिश करने लगा पर वो पकड़ा गया। घटना के समय गोरखनाथ मंदिर में दर्शन करने के लिए गए मंजू ने पूरा घटनाक्रम खुद ही बताया। उसने बताया किस तरीके से अचानक जो हमलावर है वो बांका लेकर आया और उसने पुलिस पर हमला बोल दिया। इस हमले के बाद काफी ज्यादा जो है इस मामले को लेकर सुर्खियां होने लगी, क्योंकि उसे जब ये हमला हुआ तो उस दौरान yogi adityanath वहां मौजूद नहीं थे और Gorakhpur मंदिर में ही yogi adityanath का आवास है, तो इसलिए इस अगर सुरक्षा के मामले से काफी से संवेदनशील बताया जाता है। तो साफ तौर पर यह बड़ा मुद्दा था, अहम मुद्दा था और इसे लेकर जो है काफी ज्यादा जांच होने लगी क्योंकि सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ मुद्दा था। और ऐसे में जब वहां पर परिसर में ये भी कहा जा रहा था उसके साथ एक और व्यक्ति आया था, उसके पास एक और जब बैग वहां पर छोड़ गए और उसमें एक लैपटॉप जो हाल ही फिलहाल में खरीदी गई थी, एक पेन ड्राइव और उसमें भी एक हथियार मौजूद था। तो ऐसे में ATS से ये जांच सौंप दी गई। ATS इस पूरे मामले को लेकर जांच करती रही और एक के बाद एक दावे और खुलासे होते गए। वहीं गोरखपुर के जोन के एडीजी Akhilesh ने इस घटना पर बयान देते हुए कहा कि हमलावर गोरखपुर के ही सिविल लाइंस का रहने वाला है। हमला शाम को लगभग सात बजे हुआ था और इस दौरान मंदिर के साइकिल स्टैंड के पास पुलिस पैकेट को निशाना बनाया गया। जो है हथियार हथियार से जो है प्रयोग लाया गया। हमलावर को अनुराग नाम के बहादुर सिपाही ने पकड़ा। हमलावर महजबी नारे लगा रहा था, इस कारण इसके टेरर एंगल की भी जांच कराई जा रही है। जांच ATS कर रही है। हमलावर के पास से मोबाइल फोन, लैपटॉप, एयर टिकट के अलावा भी कुछ चीजें पुलिस को मिली है और जानकारी जो है अभी तक यही है। मुर्तजा को लेकर जो है डॉक्टर के तरफ से भी खुलासा किया गया कि मानसिक रूप से मुर्तजा पूरी तरह से स्वस्थ है, किसी तरीके की कोई तकलीफ नहीं है उसे। और ऐसे में जो है उसके डॉक्टर की तरफ से साफ तौर पर यह बताया गया था कि मानसिक रूप से जो है वो बिल्कुल स्वस्थ है, जिसे बार बार जो है इस मामले को ढकने के लिए उसके पिता की तरफ से भी बयानबाजी की गई। अब्बास मुर्तजा के पिता भी इस मामले पर बयानबाजी करते नजर आए थे। उन्होंने कहा था कि उनका बेटा मानसिक रूप से ठीक नहीं है और जो है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा सुसाइडल टेंडेंसी है, वो भी बचपन से सुसाइडल टेंडेंसी है। और ऐसे में आपको बता दें कि गोरखपुर के गोरखनाथ मंदिर पर हमले के आरोपी अहमद मुर्तजा को लेकर लगातार जो है इस तरीके की जानकारी सामने आ रही है। पिता कह रहे हैं कि मानसिक रूप से जो है बीमार है, बचपन से सुसाइडल टेंडेंसी है, तो डॉक्टर ने कहा कि किसी तरीके की कोई मानसिक बीमारी उनको नहीं है। अब Akhilesh Yadav, अब्बास मुर्तजा जिनका अभी तक जो है आतंकी एंगल निकालने की कोशिश की जा रही है, उसमें भी जो है अब ये बयानबाजी करके उसे सही बताते नजर आ रहे हैं। इस मामले में मुर्तजा को हिरासत में लेकर पूछताछ की जांच एजेंसियों की गुरु के बारे में भी नई जानकारी हाथ लग गई है। मुर्तजा यमन अमेरिकी इमाम अनवर अल हालाकी को अपना गुरु मानता है और इस्लामिक अवेकनिंग फोरम पर इस्लाम से जुड़ी बातें और सवाल पूछता रहता है। उसके लैपटॉप से सीरिया और आईएसआईएस के हमले से जुड़े कई वीडियो लैपटॉप में डाउनलोड मिले। यूपी ATS से जानकारी रात भर में पूछताछ के बाद मिली है। आपको बता दें कि हमले से एक दिन पहले से उसे हिरासत में लिया। पूछताछ किया गया। ATS की टीम ने आज सुबह मुर्तजा को लखनऊ से लेकर निकली और इसे ATS के मुख्यालय में पूछताछ की। वहां पर वो अप्रैल ग्यारह तक पुलिस की हिरासत में हिरासत में रहा है और साथ ही पुलिस ने उसके घर से जो है एयरगन भी बरामद की है। गोरखपुर पुलिस ने बरामद इसके घर से एयरगन की है और छर्रे यूपी ATS को सौंप दिए गए। दरअसल मुर्तजा के गोरखपुर गोरखनाथ मंदिर से साउथ गेट पर रविवार शाम को मंदिर के बाहर सुरक्षा के तैनात पुलिसों के ऊपर धारदार हथियार से हमला किया था। वहीं मुर्तजा से पूछताछ और पड़ताल के दौरान जांच एजेंसी को पता चला कि वो आईएसआईएस से जुड़े वीडियो लगातार देखता है और इसके अलावा कट्टरपंथी मौलाना जाकिर नाइक के भड़काऊ भाषण भी देखता है। सुरक्षा बलों ने पूछताछ में पता लगा कि इंटरनेट पर जिहादी वीडियो सर्च करने के दौरान वो कट्टरपंथी के संपर्क में आया था। यानी कहीं ना कहीं यहाँ पर जो एंगल है निकल रहा है और साथ ही जिहादी वीडियो सर्च करने के बाद उसमें कमेंट भी किए थे, जिसके जरिए वो कट्टरपंथी आतंकियों के समर्थन में आ गया था। कट्टरपंथियों ने मुर्तजा को जिहादी बनाने के लिए बेहद शातिराना तरीका अपनाया था और इसके अलावा जांच में पता चला कि मुर्तजा नेपाल जाते वक्त बॉर्डर इलाके में मौजूद मदरसों में भी गया था। तो साफ तौर पर जहां पर एक तरफ एक के बाद एक बड़े खुलासे हो रहे हैं, आतंकी एंगल निकलकर सामने आ रहा है, सारी चीजें हो रही है, डॉक्टर के रिपोर्ट्स आ रहे हैं तो डॉक्टर के खिलाफ फतवा जारी किया जा रहा है। तो साफ तौर पर एक के बाद एक बड़े खुलासे हो रहे हैं, लेकिन Akhilesh Yadav इसकी बचाव में उतर चुके हैं और यही कारण है कि आज के वक्त में Akhilesh Yadav को भी सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया जा रहा है और उनसे सवाल पूछे जा रहे हैं कि भले ही कोई अगर गलत काम कर रहा है लेकिन एक मजहब से जुड़ा हुआ है तो उसे लेकर Akhilesh Yadav समर्थन में बात करते हैं, जो सरासर गलत है और साथ ही उन लोगों के लिए भी दुखदाई है जिन्हों लोगों ने थोड़ा बहुत ही सही बट Akhilesh Yadav को वोट किया है। तो ऐसे में आपने ये मुद्दा बड़े ही विस्तार से जान लिया कि किस तरीके से सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav एक बार फिर से जो है अपराधी के बचाव में देखने के लिए मिले हैं और इस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं कि BJP मामले को खींच रही है, जबकि उसके पिता के जो बयान है वो सही है। तो आपका भी तो ऐसे में आपने पूरा मामला जान लिया है और इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।